Hey everyone, good morning, Radhe Radhe सभी को। और आप सब कैसे हो यह मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज हुआ है न्यूबॉर्न बेबी का गृह प्रवेश। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हो रहा है सुबह का समय और हमें बनानी थी सब्जी, वो भी गाजर की। तो गाजर की सब्जी बनाने के लिए ऑयल गरम कर लिया है और जीरे को तड़काया है। और यहाँ पर इसमें ना ही लहसुन डालना है ना ही प्याज डालना है, बिल्कुल भी हमें इसमें लहसुन प्याज नहीं डालना है। बस ऑयल गर्म होने के बाद जीरे को तड़काना है और उसके बाद हमें गाजर को डाल देना है। गाजर के साथ साथ हमें मटर भी डाल लेना है। मटर आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं, वरना गाजर से थोड़ा कम हो तो ज़्यादा ही टेस्टी बनेगा। गाजर जितनी है उससे थोड़ा सा कम मटर रखिए और इन्हें अच्छे से हमें दो मिनट के लिए भून लेना है। तो इन्हें दो मिनट के लिए अच्छे से सौटे कर लेना है गाजर और मटर को। और उसके बाद हमें डाल देना है मूंग की दाल। ये मूंग की दाल होगी एक डेढ़ मुट्ठी के बराबर है, ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल थोड़ी सी हमें मूंग की दाल ले लेना है। और ये लगभग आधे घंटे पहले मैंने भिगो के रखी थी। तो आप थोड़ी देर जब भी आप सब्जी बना रहे हैं तो मूंग की दाल जब जब तक आप सब्जी काटेंगे उतनी देर में हमारी मूंग की दाल फूल जाती है। तो बस इतना ही हमें मूंग की दाल को फुलाना है, ज़्यादा नहीं फुलाना है। और फिर क्या करना है, मूंग की दाल डालने के बाद हमें इसमें सारे मसाले जो भी हमारे बेसिक मसाले होते हैं वो डाल देना है। नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर। यह मसाले डालने के बाद हमें अच्छे से मिक्स करके भून लेना है। मसालों को भी अच्छे से भून जाना है दो मिनट के लिए और साथ ही साथ हमारी दाल भी अच्छे से थोड़ा फ्राई हो जाएगी। अब क्या करना है, इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डालती। अगर आपको लग रहा है कि पानी डालना है, थोड़ा सा लचीली सी सब्जी चाहिए तो हल्का सा पानी डाल दीजिए, लेकिन बाद में एकदम ड्राई कर लीजिए पानी को, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। तो मैं बिल्कुल भी पानी नहीं डालती हूँ, इसी तरह से बनाती हूँ। दो तीन मिनट में बार बार देखती रहती हूँ, चेक करके हिलाती रहती हूँ और आठ सात से आठ मिनट में हमारी ये सब्जी बनके रेडी हो जाती है। तो आप ढककर पकाएंगे ना तो सात से आठ मिनट में हमारी सब्जी बिल्कुल पूरी तरह से रेडी हो जाती है पककर। और लास्ट में बस धनिए से गार्निश कर दिया है और हमारी बहुत ही टेस्टी ये सब्जी बनकर रेडी हो जाती है। इसमें और कुछ भी नहीं मिलाना है, बस हमें मटर लेना है, गाजर लेना है और थोड़ी सी मूंग की दाल। ये आप एक बार ज़रूर करिए और ये विंटर में बहुत ही टेस्टी सब्जी लगती है, इसे ज़रूर बनाकर खाइएगा। तो चलिए ये हो रहा है अब शाम का टाइम और यहाँ पर हो रहा है न्यूबॉर्न बेबी का गृह प्रवेश। आज ये हॉस्पिटल से आए हैं और ये हमारे यहाँ पर नीचे किराए से रहते हैं, तो बस उन्हीं का गृह प्रवेश चल रहा था। तो चलिए आप भी इसे एंजॉय करिए।
वैसे यहाँ पर ज़्यादा कोई था नहीं, बस नॉर्मल जो उनकी भाभी वगैरह, मम्मी वगैरह आई हुई थी, लेकिन अब बाकी सब लोग गांव में रहते हैं तो जिस तरह से यहाँ पर उन्होंने किया है बस नॉर्मल था, ऐसा कोई ख़ास गृह प्रवेश नहीं था। बस हल्का सा थोड़ा कोशिश की है गृह प्रवेश करने की। डायरेक्ट हॉस्पिटल से आए हैं और पाँच दस मिनट बाद ही ये लोग आ गए थे, तो इतने में क्या ही तैयार वगैरह होना होता है, कुछ भी तैयारी नहीं थी, बस इसी तरह से चल रहा था। और यहाँ पर थोड़ा सा टीका वगैरह करवाया था और जो भी पाँव की छाप लेना था बेबी की, तो बस वही लिया है। तो यहाँ पर बेबी का गृह प्रवेश हो चुका है और आपको ये आज का छोटा सा वीडियो, छोटी छोटी सी क्लिप्स कैसी लगी यह मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और जो ये गाजर की सब्ज़ी आज मैंने बनाई है वह ज़रूर ट्राई करना, एक बार ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी। आप खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you bye guys. Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा।